सच्चे प्यार की तीन सबसे बड़ी निशानियाँ, पहचान। इससे आप देख सकते हैं आपके रिश्ते में क्या हाल है। Hello friends, love tips YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। नंबर तीन में जो सामने वाले को प्रायोरिटी दें। प्रायोरिटी देना बहुत ही बड़ी ज़िम्मेदारी है, क्योंकि लोग अपने काम में, अपने दोस्तों में, आसपास के लोगों में, फैमिली में इतने उलझ जाते हैं कि फिर पता चलता है कि मैंने तो इतने दिनों से अपने girlfriend से, अपने boyfriend से बात ही नहीं की अच्छे से, हालचाल भी अच्छे से नहीं पूछे। एक घंटा गोल्डन टॉकिंग जिसे कहते हैं, गोल्डन पीरियड हम बात करते हैं, जो हमारी चैनल देखते हैं उनको पता होगा, गोल्डन मोमेंट, गोल्डन टॉकिंग, वो किया ही नहीं। तब हमें रियलाइज़ होता है कि हमने टाइम नहीं दिया, प्रायोरिटी ही नहीं दी, हम किसी और चीज़ में। तो प्रायोरिटी देना बहुत ही बड़ी ज़िम्मेदारी, और जो दे पाता है उनके रिश्ते बहुत ही बढ़िया होते हैं। सच्चे प्यार की सबसे बड़ी निशानी सामने वाले को प्रायोरिटी देना। प्रायोरिटी देंगे तो सब कुछ बाद में आ जाएगा। नंबर दो पे है उनको एक्सेप्ट करना। हमने पहले भी कई बार बात की है कि एक्सेप्ट करना एक रिश्ते की नींव है। रिश्ते को संभाले हुए जो चीज़ है वो यही एक्सेप्टेंस है। सामने वाला ऐसा है वैसा है, ये तो ऐसा बोलता है, ऐसा करता है। अगर आपने चूज़ किया है कि ये इंसान के साथ रहना, इस इस इंसान की नीयत अच्छी है, ऊर्जा अच्छी है, तो फिर एक दो आदतें इधर उधर की हो या फिर बोलने की आदत या कुछ भी, तो उन्हें एक्सेप्ट करना हमारी ज़िम्मेदारी। मैं ये नहीं कहता कि उनकी ख़राब चीज़ें एक्सेप्ट कर लें, नहीं, उसको चेंज करने की कोशिश करें। लेकिन हम चाहते हैं कि हम ज़्यादा नहीं बोलते तो सामने वाला ना बोलना चाहिए। हम चाहते हैं कि हम इस रास्ते से चलते हैं तो वो भी यहाँ से चलना चाहिए, ऐसा नहीं। एक्सेप्टेंस जिसमें वो सच्चे प्यार की बड़ी निशानी है। लेकिन हम प्यार करते नहीं, हम अपना स्वार्थ देखते हैं, वो तो ऐसा ही करना चाहिए, हम नौकर तो चाहते हैं, नौकर नहीं वो साथी है। तो सच्चे प्यार की निशानी है एक्सेप्टेंस। नंबर एक पे जो आपके ऑकवर्ड करियर में भी आपको सपोर्ट करे। ये कुछ कुछ लोगों के लिए कुछ रिश्ते में ये सच्चे प्यार की निशानी हो सकती है कि समझ लीजिए घर में सभी को म्यूज़िक इंडस्ट्री से नफरत है और आपकी girlfriend है, आपका boyfriend म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट बजाता है, लेकिन आपके घर में नफरत है, तो आप कहेंगे कोई बात नहीं, उनको नफरत है वो दूसरी बात है, लेकिन आपको जो अच्छा लगता है आप करिए, मैं आपके साथ हूँ। चाहे मुझे पसंद हो या ना हो, मुझे गीत सुनाते रहना, मुझे फ्लूट या पियानो या जो भी आप ढोलक बजाते हैं मुझे बजाते सुनता है, मैं आपको एक्सेप्ट कर रहा हूँ। तो ये ऑकवर्ड करियर, कोई भी करियर ऑकवर्ड नहीं होता, लेकिन हमारी मेंटालिटी, हमारे समाज में या हमारी फैमिलीज़, इसमें जो चलता है उसके हिसाब से मैं कह रहा हूँ। तो ये चीज़ है। तो ये तीन निशानियाँ हैं सच्चे प्यार के, एक्सेप्टेंस, करियर सपोर्ट और ज़्यादा कंप्लेन ना करना, जीना अच्छे से। कमेंट बॉक्स में बताइए कितनी चीज़ें आपके रिश्ते में। मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों फ्रेंड वीडियो को देख रहे हैं सारे जे बी एफ राजा मजनू लैला जो पे। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कोई भी सवाल है सुझाव कमेंट बॉक्स बताना ना भूलिए। थैंक यू दोस्तों, नो बेटर लिव बेटर।